Dominar 400 का सबसे बेस्ट पार्ट यह है कि इसको नमस्ते दोस्तो और वेलकम तो आर चैनल कैसे आप लोगें आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेर करने वाला हूँ कि क्या आप लोगों को Dominar 400 का 2022 वाला मोडल लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए As a Dominar 400 owner experience में आप लोगों के साथ शेर करने वाला हूँ यह And मेरे पास Dominar 400 का 2019 का मोडल है जिसको मैंने 23,000 km से जाधा चला है City पर चला है, Highway में चला है, खराब रस्ते के उपर मैंने चला है And based on my experience में आप लोगों के साथ यह चीज़ शेर करने वाला हूँ कि क्या आप लोगों को Dominar 400 2022 का मोडल लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए अभी मैं आप लोगों को पहले short में answer दे देता हूँ जिन लोगों को यह video ज्यादा लंबा तक नहीं देखना है जिन लोगों को यह explanation चाहिए कि क्यों लेना चाहिए तो वो लोग यह video पूरो फूरा देख सकते हैं फिलाल मैं आप लोगों को short में answer देख सकता हूँ कि अगर आप लोग एक touring के लिए bike देख रहे हो So definitely मैं आप लोगों को बोलूँगा you can go for it And it's still worth of buying अब मैं इसा क्यों बोल रहा हूँ मैं आप लोगों को explain करते था हूँ कि पहला आप लोगों को क्या चाहिए highway के उपर एक अच्छा speed जिसके उपर आप bike भगा के जितना भी distance है आप जल्दी से cover कर पाओ So definitely Dominar 400 यह चीज़ कर सकता है Dominar 400 का engine काफी अच्छा है especially for long tour power and pickup काफी अच्छा है जो कि आप लोगों को help करेगा triple digit speed में चलाने के लिए and even without a sweat मैं यह चीज़ शेयर कर रहा हूँ मेरे experience के base पे क्योंकि जब मैं यहाँ से गया था Statue of Unity के ride पर तब मैंने Dominar 400 के उपर straight 200 km से ज़ादा ride किया था वो भी continue 110 से लेके 130 km per hour तक की speed पर 200 km से ज़ादा भी bike चल जाता बट यह चीज़ था कि आगे कोई petrol pump नहीं था इसलिए मैंने थोड़ा सा पहले break ले लिया petrol refueling के लिए अब मैं आप लोगों को यह एक और चीज़ बता देता हूँ कि Dominar 400 का 2022 वाला model लेना सही option क्यों है क्योंकि इसके अंदर पहले से ही वो सारे touring के modifications हो कर आते है जो कि बहुत ही ज़ादा important है for example कि मैंने Dominar लिया फिर उसके बाद मैंने एक एक करके सारा जो modification किया अभी तक तो उसके अंदर बहुत सारा modification हुआ भी नहीं है मैं आप लोगों को यह बोलूँगा कि आप लोगों को directly यह जो bike मिल रहा है वो ready for tour है आपको बस लेना है और जबी भी आप लोगों का मर्जी हो आप touring के लिए निकल सकते हो based on my experience में आप लोगों के साथ शेर करता हूँ कि जितना भी important होना चाहिए modification bike के अंदर वो सारा modification पहले से ही Dominar 400 2022 के model के अंदर करके आता है यस अगर आप लोग अपने आप से Dominar 400 को modify करवाना चाहते हो so definitely आप सारे parts निकाल के अपने खुद के parts भी add कर सकते हो but मैं आप लोगों को यही बलूँगा कि already Dominar 400 का look काफी अच्छा है but still it depends on you कि आप लोगों को क्या करना है अगर आप लोगों को अपना personal modification करवाना है तो still you are able to do it Dominar 400 का सबसे best part यह है कि इसको maintain करना बहुत ही जादा सस्ता है yes इसका after sell service इतना अच्छा नहीं है but still आगर आप लोग इसको maintain करना चाहते हो तो आपका maximum cost 6 महिने के अंदर सिब 2500 से लेके 3500 रुपे तक का जाएगा जो की 400 CC के engine के लिए बहुत ही कम है again आप इसको easily modify करवा सकते हो यह इसका i-core advantage है साथ में अगर आप कभी highway पे गाए या कभी tour कर रहे हो या कभी किदर भी किसी भी situation में आपका कोई भी part अगर खरब हो जाता है so वो part बहुत सस्ता मिल जाएगा उतना ही नहीं वो parts आप लोगों को all over India कहीं पर भी मिल जाएगा और साथ में वो बहुत ही जादा सस्ता होगा तो अगर कुछ खराब भी हो गया तो आप लोगों को major damage या major नुकसान होने के बहुत ही कम chances है अब मैं आप लोगों के साथ Dominar 400 के instrument cluster के बारे में थोड़ा सा idea शेयर कर देता हूँ तो fully digital instrument cluster है इसके अंदर जो कि आप लोगों को provide करेगा speed, odometer, mileage आप लोगों को बताएगा कि कितना मिला है distance to empty, time, trip, year position indication fuel कितना है आपके अंदर और साथ में इसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा सबसे अच्छा LED headlight ये headlight काफी अच्छा है जो कि आप लोगों को 40 to 50 km per hour अगर रात में चलाना है जहां पर zero visibility है वहां पर आपको help करेगा बट मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि आपको additional lights इसमें fit करवाने पड़ेंगे अभी मैं आप लोगों के साथ Dominar 400 का seat comfort के बारे में share कर देता हूँ वो भी rider और pillion दोनों के बारे में पहला चीज तो मैं आप लोगों के ये बोलूँगा कि pillion के लिए seat बहुत ही जादा uncomfortable है specially one-sided pillion like मेरी मॉम को उसके बैटना पसंद नहीं है क्योंकि seat थोड़ा सा hard है और साथ में अगर आप लोग अपने wife को भी लेके जाओगे तो थोड़ा सा uncomfortable feel होता है rider seat के बारे में बात करते है तो rider seat का comfort अच्छा है not 100 out of 100 मैं आप लोगों को बोलूँगा but 50-50 है 50-50 है ok-ok है अगर आप लोगों को जादा comfort चीए जादा time तक tour करना है तो definitely मैं आप लोगों को बोलूँगा कि extra foam add कर देना या फिर आप लोग उसके उपर gel seat लगा सकते हो अपने comfort के लिए definitely Dominar 400 एक zero problem bike नहीं है इसके अंदर भी कुछ छोटे-छोटे problems है but वो एकदम से छोटे है जो कि आप लोगों को जादा problem नहीं create करके देने वाले है so like अगर मैं आप लोगों को बोलू तो इसका जो weight है वो थोड़ा सा problem हो सकता आप लोगों के लिए again rear brake कुछ लोगों के लिए अच्छा है कुछ लोगों के लिए अच्छा नहीं है बाकि इसके अलावा कोई भी तरीके का problem नहीं है साथ में यस इंजिन में vibration से थोड़े से और साथ में एक और चीज की इसके bolt थोड़े time बाद loose हो जाते है जो की engine vibration के वज़े से है and that's it from my side अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो please do like and subscribe to our channel अगर आप लोगों को Dominar 400 के regarding कोई भी doubt है तो आप लोग नीचे comment कर देना साथ मैं Dominar 400 पे किये गए मेरे vlogs को अगर आप लोग देखना चाहते हो तो वो आप लोगों को मेरे दूसरे चानल पे दिखेंगे उसका नाम है प्रकाश पंचा लिंक आपको नीचे description के अंदर मिल जाएगा thank you so much guys for watching and bye-bye and congratulations for your new bike you